अक्षे तिरतिया की आप सभी दर्सपों को धेर सारी सुख कामना है अक्षे तिरतिया के दिन कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिनको जरूर ख़िदना चाहिए बहुत सिंपल है ज्यादा आपको पैसा भी खर्च नहीं करना है दस रुपिया में वो चीजें आ जाएंगी अपने जीवन में बहुत सी परिस्तितियों से भी गुज़रना पड़ता है अधिक धन कमाने के लिए को मेहनत करता है ताकि वह अपनी और अपने परिवारों की जरूतों को पुरा कर सके खुषियों को दे पाए लेकिन जब कभी जादा मेहनत करने पर भी धन ना आए तब परिसानी आती है मानसी क्टेंजन बढ़ती है ऐसे में अगर कोई ऐसा सू मुहुर्थ मिल जाए जिस दिन कोई भी किया गया कारे अक्छे पुने दे तो सूने पे सुहा गा और यही चीजें इस अक्छे तरतिया पर होगी बलका हर अकछे तरतिया पर होती है क्योंकि इस दिन को अभू जू मुहृत कहते हैं सरवार सिद्ध मुहृत भी माना जाता है अक्छे तरतीया को जिस तरह आप दीपावली के दिन धन की देवी मा लक्ष्मी की पूजा करके किर्पा प्राप्त करते हैं उस्सी प्रकार अक्छे तर्थिया के दिन भी भी से इस किर्पा प्राप्त की जाती है वैसे तो बहुत सारी वस्तु इंट खी दी जाती है सोना खरिदना सबसे ज़्यादा सू माना जाता लेकिन हर किसी के किसमत में उतना पैसे नहीं है कि वो सोना खरिद पाए आपके घर में पहले से उसकी भी पूजा कर सकते हैं लेकिन आज अब खास बस्तु बताने वाले हैं जिसे अगर आप अपने घर में ले आते हैं तो धनकी कमी नहीं होगी तो पहली बस्तु है सरसों के दाने पीली सरसों के दाने पीली सरसों का जो दाना होता है अगर इसको अक्छे तिर्टियक के दिन आप खरिद कर ले आते हैं आपके घर में पहले से हैं तो इस दिन पूजा के स्थान पर रखते हैं तो मां लक्षमी की किरपा वरस्ती है आसिरबाद वरस्ता है बाद में इसको आप कपड़े में बांध कर समाल के रख लें नजर दोस्त से भी बचे रहेंगे दूसरी बस्तु है सेंधा नमक सेंधा नमक पौडर के रूप में भी आता है और उसकी डली भी मिलती है आप जो चाहे वही ले आएं सेंधा नमक ऐसा कहा जाता है कि अक्छर तिर्तिया पर अगर आप सेंधा नमक घर लाते हैं तो सुप्छलों की प्राप्ति होती है आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इस नमक का सेवन अक्छर capsule मुझ किजिएगा अगले दिन आप कीजिये कोई दिकत नहीं है कपास अगर आप अक्षे तर्तिया पर थोड़ा सा भी रूई खरिद कर ले आते हैं और नियमित रूप से पूजाकर में इसको यूज करते हैं पूजा पाठ में तो धन आता है धन बरसता है मालक्षमी की किरपा बरसती है और चौथी बस्तू है फल क्योंकि फल का सेवन इस मौसम म आपको मिल जाएंगे और सबसे अंत में जो सबसे खास है वो है मिट्टी का दीपक मिट्टी का दीपक सोने के बराबर ही माना गया है और अक्षे तर्तिया के दिन अगर आप मिट्टी का दीपक लाते हैं नियमित रूप से उसको जलाते हैं तो आपके जीवन में खूब प की बात नहीं लेकिन आप सिंपल सा वस्तु खरीद कर अपने जीवन में धेर सारी खुसियां पास सकते हैं मालक्षमी को आकर सित कर सकते हैं और जो मिट्टी का दीपक लाएंगे इसी में आप दिया बाती कीजिएगा यह तो थी आप वो कौन सी पांच वस्तु हैं जो इस अक कर यह आना चाहिए तो अक्षे तिर्टिया के दिन अगर आप अपने रासी के नुसर वस्तु लाएं तो जीवन में खुसियां बढ़ेंगी तो मेस रासी बालों को मसूर की डाल खरणना चाहिए आपका सूर को बल मिलेगा जीवन में चारो तरफ आपकी जयजय कार होगी बिस्तब रासी वालों जिनकी की इस्ट देव मालक्षमी स्वयम है ऐसे में आपको चावल खरिदना चाहिए ऐसा करने से धन की देवी मालक्षमी की किपाबर सेगी पूरे साल छक कर आएगा पैसा तो आप चावल जरूर खरिदें जो मिथून वाले हैं इनके रासी के स्वामी है बुद्देब आपको हराम मुंग खरिदना चाहिए वैसे आप धनिया भी खरिद सकते हैं कपड़े भी खरिद सकते हैं चुकि अक्छे तिरत्या का दिन बहुत सुमाना गया है इसलिए आपको मुंग जरूर खरिदना है थोड़ा ही सही पर खरिदियेगा जरूर और इसको अगले दिन से खाईए जो भी बस तो लाईए खरिद के उस दिन न खाकर अगले दिन खाईएगा करकरासी आपको चावल और दूद खरिदना चाहिए वैसे आप दूद की चाई खीर बना कर खा सकते हैं कोई दिकत नहीं है जो तिस कहता है कि दूद और चावल खरिदने से आपका मन मस्तित में जो भूचाल रहता है वो सांथ हो जाएगा और आप कूल रहेंगे सिंग रासी सिंग रासी बालों का स्वामी स्वैम सूरी है इसलिए आपको लाल रंग का फल खरिदना चाहिए या आप चाहें तो तामबा भी खरिद सकते हैं नहीं तो लाल रंग का फल खरिद लें इससे आपका सूरी को बल मिरेगा और जीवन में खुसी आएंगी सुर्य मजबूत होगा कन्यारासी इनको मूंग की डाल खरिदना चाहिए ऐसा करने से जीवन में सुकसांती बनी रहती है और वैसे भी आपके लिए मूंग की डाल खरिदना है हराम मूंग नहीं खरिदना आपको डाल खरिदी है सुकसम्रिदी बढ़ेगी तुलारासी तुलारासी बालों आपके सुक्र स्वैम मालिक है तो आपको चीनी और चावल अक्ष्य द्रतिया के दिन जरूर खरिदे जो तिस कहता है इन चीजों को खरिदने से आपके जीवन में खुसियां बढ़ेगी खुब धन आएगा सानों सौकत बढ़ेगी क्योंकि आपके सुक्र को बल मिलेगा जो ब्रिस्चिक बाले हैं उनको यहां पर देखिए आपको गुड़ या फिर पानी पानी बोतल में आता है ना आप उसको भी ले सकते हैं या गुड़ खरिद के ले आएं तो आपके लिए बहुत सुब रहता है गुड़ को आप भोग लगा सकते हैं फिर आप प्रसात के रूप में खाईए धनु रासी धनु रासी वालों देव गुड़ बेस्पती स्वयम आपके रासी के सौमी है आपको केला या पीले चावल खेदना चाहिए इससे पूरे साल खुसियां बरसेंगी जीवन में कोई कस्ट नहीं रहेगा धन, संतान, सुख सब कुछ मिलेगा तो केला या फिर पीले चावल खेदिये आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा मकर रासी आपको अक्षे तर्तिया के दिन अपनी रासी के अनुसार वैसे तो काली डाल काली डाल या नहीं काली उड़द की डाल खेदना चाहिए या आप चाहे तो दही खेद ले दही भी खेदने से आपको अक्षे तर्तिया का दोगुना फल मिलेगा तो सोना हर किसी के बस की बात नहीं है, अपनीरासी आनुसाश चीज खेद ले तो भी काम चल जायगा कुम रासी, आपको काला तिल या फिर कपड़े खेदना चाहिए अब कपड़े काले हैं ऐसा जरूरी नहीं है, कोई भी कलर खेद सकते हैं लेकिन काला तिल खरिद कर ले आए और नियमित रूप से पूजा वेगरे में यूज करें थोड़ा ही ले आए आपके जीवन में खुसिया आएंगी जो मीन दासी वाले हैं उनको हल्दी और चने की डाल खरिदना चाहिए क्योंकि देव गुरु भिस्पती आपके रासी के स्वामी हैं और ये चीजें खरिदने से जीवन में खुसिया बरसेगी अक्षे तिर्तिया पर हल्दी और चनी की डाल खरिदने से पुन्ने भी मिलेगा और आपके जीवन में खुसिया आएंगी धन, सुक, संपनता तो अक्षे तिर्तिया के दिन हमने जाना कि कौन सी वह पांच बस्तु हैं जो खरिदनी चाहिए अपनी रासी के अनुसर आपके रासी के स्वामी को बल मिलें पर एक और बात याद रखेँगा अख्शे तरतिया के दिन हम सत्तु जरूब कहनें चाहिए चने ka सत्तु कोई आप श्री हरी को चने की दाल का भोग लगा अई और इस दिन पूरे परिवार के साथ आम और सत्तु खाने का विधान है तो आप लोग सब कोई खाई है पका मिले तुस्री हरी को जरूर अर्पित क करें कच्चा मिले तो वही अर्पीत कर दें वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपनों से सेर कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव जरू लिखें धन्यवाद